नमस्कार, India News Sports के डिजिटल प्लेटफॉर्म पे आप सभी का स्वागत है। मैं आपके साथ अनुष्का नामदी। भारतीय टीम इस समय ऑस्ट्रेलिया दौरे पर है, जहां वनडे सीरीज खेली जा रही है। भारत दो मुकाबले में हार का सामना कर चुका है, जिसमें ऑस्ट्रेलिया ने जीत हासिल की है। लेकिन यहाँ बात हार जीत की नहीं है, यहाँ एक ऐसा खिलाड़ी है जिसके बिना भारतीय टीम अधूरी है, जिसे सभी भारतीय टीम मिस कर रहे हैं। जी हाँ, मैं बात कर रही हूँ Rohit Sharma की। हमारे बल्लेबाज Rohit Sharma इस बार चोटिल हैं, जो ऑस्ट्रेलिया दौरे पर नहीं खेल पा रहे हैं। और आपको बता दें कि भारतीय टीम ने पिछले पिछले सात इंटरनेशनल मैचेस में एक भी मैच नहीं जीता है। Rohit Sharma ने आखिरी मुकाबला फरवरी में न्यूजीलैंड के खिलाफ खेला था। भारतीय टीम के लिए वो न्यूजीलैंड के खिलाफ उतरे थे, जहां उसके बाद वो चोटिल हो गए और उन्हें टीम से बाहर होना पड़ा। उसके बाद एक उसके बाद भारत ने Rohit Sharma के बिना ही cricket जारी रखा और Rohit Sharma की कमी जो है वो अभी भारतीय टीम को खल रही है, क्योंकि दो मुकाबले हारे हैं, अच्छी शुरुआत नहीं मिल पा रही है। साउथ अफ्रीका के खिलाफ मार्च में कोरोना महामारी की वजह से जो है वनडे सीरीज नहीं खेली गई, जो अब नवंबर में ऑस्ट्रेलिया और भारत के खिलाफ अभी वनडे सीरीज खेली जा रही है। Rohit Sharma की अनुपस्थिति में भारतीय टीम ने लगातार तीन सीरीज में तो हार झेली ही है, साथ ही साथ सात लगातार मैच इंटरनेशनल मैच में भी हार मिली है, जिसमें पांच वनडे सीरीज है और दो टेस्ट मैच हैं। यहां तक कि पिछले नौ वनडे मैच सेना देशों में भारत ने बिना Rohit Sharma के हारे हैं। देखिए, Rohit Sharma की एक इंपॉर्टेंस है वो दो प्रकार से है। एक तो वो उपकप्तान है और एक सीनियर खिलाड़ी के तौर पर वो सभी खिलाड़ियों से बात करते हैं। दूसरा, उनकी ओपनिंग, वो ऐसी शुरुआत करते हैं, ऐसी ओपनिंग करते हैं कि टीम को एक अच्छी शुरुआत मिलती है। रीजन क्या है कि वो बाहर हैं। हाल ही में हुए दुबई में आईपीएल सीजन में वो चोटिल हो गए थे और उसके बाद जो है ऑस्ट्रेलिया के टीम फॉर्मेट में उन्हें नहीं चुना गया। बाद के टेस्ट मैच में उन्हें चुना गया है और अभी वो नेशनल cricket अकेडमी में है, जिनका उनका आखिरी जो टेस्ट है वो ग्यारह दिसंबर को होगा और उसके बाद ये फैसला होगा कि Rohit Sharma जो है मैच में खेलेंगे या नहीं। तो नीचे कमेंट सेक्शन में बताएं कि आप भी Rohit Sharma को इंडिया वर्सेस ऑस्ट्रेलिया की जो सीरीज चल रही है वनडे सीरीज में मिस कर रहे हैं, क्या आप भी उनका खेल मिस कर रहे हैं, क्या आप भी चाहते हैं कि जल्दी से जल्दी Rohit Sharma लौटे और अपने असली फॉर्म पे आए। तो कैसा लगा आपको हमारा वीडियो, लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल India News Sports को सब्सक्राइब करना ना भूलें।